तो फाइनली गाइस, अगर आप भी Treding के फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि Treding क्या होता है, Treding के कितने प्रकार होते हैं, Treding और इन्वेस्टमेंट में क्या अंतर होते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी देने वाले हैं। आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में ऐसा कोई भी सवाल नहीं रहेगा Treding से लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि Treding क्या होता है। तो दोस्तों, Treding एक प्रकार का बिजनेस होता है। जैसे बिजनेस में क्या होता है, किसी भी सामान को जो सो आप कम पैसे में खरीदते हो और ज़्यादा पैसे में बेचते हो, तो बीच का जो पैसा हुआ वो आपका फ़ायदा हो जाता है। यानी कि बिजनेस में आप किसी भी पेन को जो है सो 4 रुपये में खरीदते हो और 5 रुपये में बेचते हो, तो 1 रुपया जो है सो आपका प्रॉफिट हुआ। ठीक यही चीज़ जो है सो Treding में भी होता है। लेकिन यहाँ पर जो है सो Treding में हम किसी भी सामान को ना खरीद कर जो है सो कंपनी के शेयर्स को खरीदते हैं। जैसे कि SBI company के शेयर का प्राइस 500 रुपया है, तो आपने जो है सो 5 शेयर्स खरीदे, यानी जो है सो आपने 2500 रुपया का 5 जो है सो शेयर्स खरीदे और उसको जो है सो जब उसका प्राइस जो है सो 100 रुपया बढ़ गया, यानी 500 रुपया का प्राइस है और 600 रुपया पर चला गया, तो उसको जो है सो आपको बेच देनी है। तो उसमें जो है सो आपको कितना फ़ायदा हुआ, तो आपको जो है सो 500 रुपया फ़ायदा हुआ। तो इसी को जो है सो Treding बोला जाता है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि Treding के कितने प्रकार होते हैं, उसके बाद हम जानेंगे Treding और इन्वेस्टमेंट में क्या अंतर होता है। तो सबसे पहला है स्कैल्पिंग Treding. इस Treding में हम शेयर्स को जो है सो कुछ ही मिनट के लिए अपने पास रखते हैं और उसे बेचकर जो है सो प्रॉफिट कमाते हैं, जिसे हम स्कैल्पिंग Treding कहते हैं। और दूसरा है intraday trading. Intraday trading में जो सो हम कंपनी के शेयर्स को जो है सो कुछ घंटे के लिए खरीदते हैं और मार्केट को बंद होने से पहले जो है सो उसे हम बेचकर जो है सो प्रॉफिट कमाते हैं। intraday trading का जो है सो टाइम होता है 9:30 बजे से जो है सो 3:30 बजे तक का टाइम होता है। इसी के अंदर जो है सो आपको कंपनी के शेयर्स को जो है सो खरीदने होते हैं और बेचने होते हैं। उसके बाद तीसरा हुआ स्विंग Treding. स्विंग Treding में जो है सो हम कंपनी के शेयर्स को जो है सो कुछ दिनों के लिए रखते हैं, जैसे कि 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन, और उसके बाद जो है सो हम कंपनी के शेयर्स को बेचकर जो है सो प्रॉफिट कमाते हैं। और चौथा है पोजीशन Treding. पोजीशन Treding में जो है सो हम कंपनी के शेयर्स को कुछ वीक या कुछ मंथ के लिए रखते हैं और उसके बाद जो है सो उसे बेचकर जो है सो हम प्रॉफिट कमाते हैं। तो ये था Treding के 4 प्रकार। तो चलिए अब हम जानते हैं कि Treding और इन्वेस्टमेंट में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि Treding में जो सो हम कंपनी के शेयर्स को कुछ दिन, कुछ घंटे या फिर कुछ मिनट के लिए जो है सो अपने पास रखते हैं, उसके बाद जो है सो बेच देते हैं, तो उसे Treding कहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है सो कंफ्यूजन आ जाते हैं कि आखिर इन्वेस्टमेंट क्या होता है। तो चलिए जानते हैं कि इन्वेस्टमेंट क्या होता है। तो दोस्तों, इन्वेस्टमेंट भी एक प्रकार के Treding का रूप है, जिसमें हम किसी भी कंपनी के शेयर्स को उसके मूवमेंट के अकॉर्डिंग जो है सो उसका फंडामेंटल एनालिसिस करके जो है सो हम उस कंपनी के शेयर्स को बाय करते हैं और हमें लगता है कि उस कंपनी का जो है सो शेयर्स का जो प्राइस है वो 2 साल के बाद या फिर 3 साल के बाद जो है सो बढ़ सकता है, तो हम जो है सो उस कंपनी के शेयर्स को जो है सो खरीद कर रख लेते हैं और 2 साल के बाद, 4 साल के बाद या फिर 10 साल के बाद जब उसका प्राइस जो है सो 2 गुना, 5 गुना या फिर 10 गुना बढ़ जाते हैं, तब जो है सो हम उसको जो है सो बेचकर जो है सो प्रॉफिट कमाते हैं, जिसे हम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको Treding क्या है इसके बारे में समझ में आ गया होगा, Treding के कितने प्रकार होते हैं और Treding और इन्वेस्टमेंट में क्या अंतर होते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। तो Treding से जुड़ी और भी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।